क्या लीगल एज यानी कि 18 साल से कम एज की लड़की या फिर 21 साल से कम एज की लड़की की शादी की जा सकती है? और अगर हो जाती है तो उसके लीगल कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम एक हिंदू वैलिड मैरिज की कंडीशंस को डिस्कस करेंगे और उन कंडीशंस की पूरी ना होने पर लीगल कॉन्सिक्वेंसेस को भी डिस्कस करेंगे। Section five of the Hindu Marriage Act, जिसमें हिंदू वैलिड मैरिज की कंडीशंस को स्पेसिफाई करा है। फर्स्ट कंडीशन, शादी के टाइम पर दोनों ही पार्टीज के लिविंग स्पाउस यानी कि पार्टनर नहीं होने चाहिए। सेकंड कंडीशन, शादी के टाइम पर दोनों में से कोई भी अनसाउंडनेस ऑफ माइंड यानी कि माइनर या ऐसा पर्सन जो कि रैशनली डिसीजन ना ले सके, ऐसा पर्सन नहीं होना चाहिए और किसी तरह के मेंटल डिसऑर्डर और इंसैनिटी से भी सफ़र नहीं कर रहा। थर्ड कंडीशन, लड़की के 21 और लड़की की 18 से कम एज नहीं होनी चाहिए। फोर्थ कंडीशन, दोनों पार्टीज prohibited relationship में नहीं होनी चाहिए। prohibited relationship यानी कि दोनों में कोई एक पार्टनर दूसरे पार्टनर का डायरेक्टली एंसेस्टर है, जैसे कि चाचा और भतीजी की शादी। और फिफ्थ कंडीशन, दोनों पार्टीज एक दूसरे के sapinda relationship में नहीं होने चाहिए, यानी कि दोनों पार्टनर्स सेम एंसेस्टर यानी कि सेम ब्लड के नहीं होने चाहिए। जैसे कि तुम्हारी डॉटर तुम्हारी सिस्टर के बेटे से शादी नहीं कर सकती क्योंकि उन दोनों बच्चों के एंसेस्टर्स यानी कि आपके पेरेंट्स भी सेम है। अगर लिविंग पार्टनर होने के बाद भी सेकेंड मैरिज की गई है या दोनों पार्टनर प्रोहिबिटेड या sapinda relationship में आ रहे हैं तो ये मैरिजेस वॉइड मानी जाएगी। तो कोर्ट की नज़र में मैरिज होना और ना होना इक्वल रहेगा और इन मैरिजेस में कोई भी मैरिटल राइट्स प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे। जैसे कि कल को अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो मेंटेनेंस के लिए क्लेम नहीं कर सकते। अगर एक पर्सन की कंसेंट फोर्स या फ्रॉड के थ्रू ली गई है या फिर एक ऐसे मेंटल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा है जो कि मैरिज और चिल्ड्रन के लिए फिट नहीं है या फिर इम्पोर्टेंट है जिसके कारण मैरिज कंज्यूम नहीं हो सकती, या फिर इंसैनिटी के अटैक्स पड़ते हैं, या फिर शादी के टाइम पर अनदर पर्सन के थ्रू पहले से प्रेग्नेंट थी और पिटिशनर को ये बात नहीं पता थी, इन सभी सिचुएशंस पे हुई शादी voidable मैरिजेस में आती है, जिसमें एग्रीव्ड पर्सन के पास ऑप्शन होता है कि वो इस शादी को कंटिन्यू रखे या फिर कोर्ट के थ्रू वॉइड डिक्लेयर कराए। अगर शादी को कंटिन्यू रखा जाता है तो उसे वैलिड मैरिज की तरह ही ट्रीट किया जाएगा, पर अगर शादी कंटिन्यू नहीं रखनी तो कोर्ट में पिटीशन फाइल करा के मैरिज को वॉइड डिक्लेयर कराया जा सकता है। पर अगर लीगल एज से पहले शादी कराई जाती है तो इससे शादी तो वॉइड नहीं होगी, पर ये एक पनिशेबल ऑफेंस है जिसमें टू इयर्स की रिगरस इम्प्रिजनमेंट और एक लाख तक का फाइन और दोनों इम्पोज किया जा सकता है। और प्रोहिबिटेड और sapinda relationship में हुई शादी void marriage के साथ साथ एक पनिशेबल ऑफेंस भी है जिसमें एक महीने तक की सिंपल इम्प्रिजनमेंट और एक हज़ार तक का फाइन और दोनों इम्पोज किया जा सकता है।
मुझे उम्मीद है कि आपको वैलिड मैरिज, वॉइड और voidable marriages के बीच का डिफरेंस क्लियर हो गया हो। ऐसे ही क्लासेस के लिए आप हमारे लीगल कोर्सेज को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।